PKL 11 में टोटल 14 दिन कंप्लीट हो चुके हैं, यानी कि दो हफ्ते 28 मैचेस खेले जा चुके हैं। एंड आइए समय आ चुका है Top 10 Defenders के बारे में जानने का, जिनके पास अभी सबसे ज्यादा टैकल पॉइंट्स है। वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है, चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, because ऐसे ही कबड्डी के वीडियोस आपको इस चैनल पे देखने को मिलते रहेंगे। शुरुआत करते हैं नंबर 10 के साथ। तो इस लिस्ट में नंबर 10 पे जयपुर पिंक पैंथर्स के लेफ्ट कॉर्नर के डिफेंडर अंकुश राठी है। अंकुश राठी ने 5 मैचेस खेले, इन 5 मैचेस में 14 टैकल पॉइंट्स इन्होंने स्कोर किया है। वैसे तो हाईफाई अभी तक स्कोर नहीं किया, लेकिन टीम के लिए परफॉर्मेंस दिखा रहे हैं। जयपुर की टीम रिसेंट मैचेस हार रही है तो इनको परफॉर्मेंस दिखाना होगा। नंबर 9 की बात की जाए तो नंबर 9 पे पुनेरी पलटन के लेफ्ट कॉर्नर के डिफेंडर अमन अंतिल है। अमन अंतिल ने 5 मुकाबले में 14 टैकल पॉइंट स्कोर किया है, एक हाईफाई भी शामिल है। तो एक हाईफाई बहुत पहले स्कोर किया था, अभी परफॉर्मेंस जितना कंट्रीब्यूट करना चाहिए उतना कंट्रीब्यूट कर रहे हैं अमन अंतिल। नंबर 8 की बात की जाए तो नंबर 8 पे गुजरात जायंट्स के राइट कॉर्नर के डिफेंडर सोमबीर गुलिया है। सोमबीर गुलिया ने 4 मैचेस में 14 टैकल पॉइंट स्कोर किया है, जिसमें 2 हाईफाई भी शामिल है। सोमबीर काफी अच्छा खेल रहे हैं एंड ये परफॉर्मेंस इनको कंटिन्यू करना होगा। वैसे तो गुजरात की टीम रिसेंट के मैचेस हार रही है। एंड बाकी 7 डिफेंडर्स के बारे में बात करें, इससे पहले आपको बता देना चाहता हूं कल से राइवलरी वीक स्टार्ट हो रहा है। दो धमाकेदार मैचेस, पटना पायरेट्स की टीम यूपी योद्धास के अगेंस्ट भिड़ेगी, दूसरा मुकाबले में बुल्स की टीम तेलुगु टाइटंस के खिलाफ भिड़ने वाली है। अगर आपको मैचेस फ्री में लाइव देखने हैं तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल के साथ जुड़ सकते हो, वहां पे आपको मैचेस के लिंक प्रोवाइड कर रहे हैं, English commentary, Tamil commentary and Telugu commentary. अब लिंक तो काम नहीं करेगा, उसके लिए आपको एक ट्रिक यूज करना होगा, because वो स्टार स्पोर्ट के यूट्यूब चैनल पे ब्रॉडकास्ट हो रहा है वो इंडिया के लिए नहीं है, वो बाहर देश वाले देख सकते हैं। तो आप कैसे एक्सेस कर सकते हो आप सभी को पता चल ही गया होगा। एंड टेलीग्राम चैनल पे आपको सभी कबड्डी के अपडेट्स भी देखने को मिल जाएंगे। तो किस चीज का इंतजार कर रहे हो, फटाफट ज्वाइन कर लो। कैसे ज्वाइन करना है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, थोड़ा सा स्क्रॉल कीजिए एंड ये वाला जो लिंक मिल रहा है इस पर क्लिक करके फटाफट ज्वाइन हो जाइए। नंबर 7 की बात करते हैं तो नंबर 7 पे बंगाल वॉरियर्स के लेफ्ट कॉर्नर के डिफेंडर फजल अत्राचली है। फजल अत्राचली ने हाल ही में 500 tackle points pro kabaddi league में अचीव कर लिया है। इस सीजन भी काफी अच्छे फॉर्म में दिख रहे, 4 मैच में 14 टैकल पॉइंट्स, एक मुकाबले में हाई फाइव भी स्कोर किया है। फजल अत्राचली अभी फिलहाल टीम के लिए अच्छा परफॉर्मेंस दिखा रहे, टीम भी ओवरऑल अच्छा परफॉर्मेंस दिखा रही है। फजल अत्राचली अभी टॉप 7 के लिस्ट में है। नंबर 6 की बात करते हैं तो नंबर 6 पे बेंगलुरु बुल्स के लेफ्ट कॉर्नर के ऑलराउंडर नितिन रावल है। काफी अच्छा परफॉर्मेंस दिखा रहे हैं नितिन रावल, 5 मुकाबले में 15 टैकल पॉइंट स्कोर किया है, एक हाईफाई भी शामिल है। जो पिछला मुकाबला था उसमें बेंगलुरु बुल्स की टीम से काफी अच्छा परफॉर्मेंस नितिन रावल ने दिखाया था। इसी के साथ टॉप 5 की बात की जाए तो नंबर 5 पे पटना पायरेट्स के लेफ्ट कॉर्नर के डिफेंडर अंकित जागलान है। अंकित जागलान रिसेंट के मैचेस में काफी अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, 4 मुकाबले में 16 टैकल पॉइंट स्कोर किया है, एक हाईफाई भी शामिल है। तो पटना पायरेट्स के लेफ्ट कॉर्नर के डिफेंडर अंकित अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, पटना पायरेट्स की टीम पिछला मुकाबला भी जीती है। नंबर 4 की बात की जाए तो नंबर 4 पे तमिल थलाइवास के कॉर्नर डिफेंडर नितेश कुमार है, बहुत अच्छा परफॉर्मेंस दिखा रहे हैं, 5 मुकाबले में सत्रह टैकल पॉइंट स्कोर किया है, एक हाई फाइव भी शामिल है। तो नितेश कुमार अभी फिलहाल 28 मैचेस कंप्लीट होने के बाद नंबर चार पे है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी को XL11 Fantasy App के बारे में बताना चाहता हूँ। XL11 Fantasy App में आप अपनी फैंटेसी टीम क्रिएट कीजिए एंड पैसे कमाइए। अभी दिवाली का स्पेशल ऑफर भी चल रहा है, जहां पे आपको specially dedicated gold coin and silver coin के कॉन्टेस्ट देखने को मिल जाएंगे, जो कि 30 अक्टूबर से 3 नवंबर तक चल रहे हैं, जिसमें फर्स्ट आने पे आप गोल्ड कॉइन या फिर सिल्वर कॉइन भी जीत सकते हो। आज तो मुकाबला नहीं है, लेकिन कल दो धमाकेदार मैचेस होने वाले, UP Yoddhas Patna Pirates and दूसरा मुकाबला Bengaluru Bulls and Telugu Titans के बीच में खेला जाएगा। तो इस एप्लीकेशन में आपको लोएस्ट एंट्री फीस देखने को मिल जाएगा। PKL 11 का लीडर बोर्ड भी चल रहा है, जिसमें हाईएस्ट इन्वेस्टमेंट पे आप थाईलैंड का ट्रिप जीत सकते हो, गोवा का ट्रिप जीत सकते हो, आईफोन्स एंड टेक प्रोडक्ट्स भी जीत सकते हो। मेरा प्रोमो कोड खेल कबड्डी यूज कीजिएगा ताकि आपको हंड्रेड रुपीज का बोनस मिल जाएगा एंड बोनस कॉन्टेस्ट भी आपको देखने को मिलेगा, जिससे आप बोनस का रुपीज यूज करके कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर सकते हो। तो किस चीज का इंतजार कर रहे हो, फटाफट डाउनलोड कर लो XL11 ऐप को, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा एंड कबड्डी टीम बना के खेलना स्टार्ट कीजिए। टॉप थ्री की तरफ बढ़ते हैं। नंबर तीन की बात की जाए तो नंबर तीन पे तमिल थलाइवास के लेफ्ट कॉर्नर का डिफेंडर साहिल गुलिया है। सागर राठी के एब्सेंस में टीम को कप्तानी भी कर रहे हैं एंड ओवरऑल परफॉर्मेंस भी दे रहे हैं। पांच मुकाबले में सत्रह टैकल पॉइंट्स, दो मुकाबले में हाई फाइव भी स्कोर किया है। साहिल गुलिया अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं, तमिल थलाइवास की टीम अच्छा परफॉर्मेंस भी दिखा रही है। नंबर दो की बात की जाए तो नंबर दो पे यूपी योद्धास के लेफ्ट कॉर्नर के डिफेंडर सुमित सांगवान है। सुमित सांगवान ने पांच मुकाबले में 20 टैकल पॉइंट स्कोर किया है, एक मुकाबले में हाई फाइव भी है। तो ओवरऑल कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस दिखा रहे सुमित सांगवान यूपी योद्धास के लिए। यूपी योद्धास की टीम ओवरऑल परफॉर्म भी काफी अच्छा कर रही है। एंड नंबर एक की बात की जाए तो नंबर एक पे पुनेरी पलटन के राइट कॉर्नर के डिफेंडर Gaurav खत्री है, जो कि पांच मुकाबले में 21 टैकल पॉइंट स्कोर किए हैं, दो हाई फाइव भी शामिल है। तो 21 टैकल पॉइंट्स के साथ अभी 28 मैचेस में सबसे ज्यादा टैकल पॉइंट्स है Gaurav खत्री के पास। तो क्या इस टॉप टेन के लिस्ट में आपका फेवरेट डिफेंडर है कि नहीं, आप कमेंट्स में जरूर बताएगा। कल के दो मैचेस खेले जाएंगे, पटना पायरेट्स यूपी योद्धास के अगेंस्ट भिड़ेगी, दूसरे मुकाबले में तेलुगु टाइटंस की टीम भिड़ेगी बेंगलुरु बुल्स के अगेंस्ट। आपको क्या लगता है इस मुकाबले में कौन अच्छा परफॉर्मेंस दिखाएगा डिफेंस में, कमेंट्स में जरूर बताएगा। टॉप टेन रेडर्स के ऊपर भी वीडियो आ चुका है, आपने चेकआउट नहीं किया तो चैनल पे जाके देख सकते हो। मिलते हैं उसी वीडियोस में, thanks for watching.